राज्य पिश्रा वर्ग आयोग अपने एक दिवस्य बुकारो दोरे के दोरान बुकारो सरकीट हाउस पहुँचा जहां उपायुक विजया जाधों ने उनका स्वागत पाउधा दे कर किया तत्पशात आयोग के अध्यक्ष योगेंद्र परसाथ की अध्यक्ष्णा में जिले के पदाधिकारियों के साथ सरकीट हाउस के सभागार में बैठक आयोजीत की गई उन्होंने कहा कि आज की बैठक में मामलों के निस्पादन की समिक्षा की गई, आयोग के मिले आविदिनों में से कितने प्रतिशत का निस्पादन हुए इस पर चर्चा की गई आयोग के द्वारा यहां बोकारो जीदां में जूर जीवस में समिक्षा बेठा कर गया है, जिसमें आपके देख रहे हैं सभी पतादियकारियों के साथ, बेठा करके जो प्राप्त आविदन है, उस आविदन के आलोप में कृट करवाई का, तोल ओपन कर रहे हैं, उसमें कि कितने निस्पादन किया गिया है, और कितना आविदन में निस्पादन होना बाकी है, जो भी आविदन आयोग को प्राप्त था, उस आविदन के आलोप में आविदन को बेठा किया है, और हम लोगों लगवग लगवगल सतर परतिसत आविदनों में उसका अनुपालन हो च पुलिस को मिली गुप्त सूशना के अधार पर बलियापूर से जरिया की ओर आ रही पीकप वैंज से करीब 9 kg गांजा वरामत किया गया सिंद्री अंचल के SGPO भुपेंदर रावत ने तीसरा थाना में प्रेस्वारता कर बताया कि वरिया पुलिस अदिक्चक को मिली गुप्त सूशना पर SGPO के निर्तित्तों में तीसरा थाना और घनुवाडी ओपी की पुलिस के द्वारा वाहन चेकिंग में लगाया गया जिस दौरान घनुवाडी ओपी छेत्र के छे नंबर के समीप पुलिस को देख पिकप वैंड को चालक छोड़ कर फरान हो गया पुलिस के दुबारा पिछा किया गया और पुलिस के दुबारा जब पीकप की तालासी ली गई तो ड्राइवर के स्टीट के बगर में गुरे रंके प्लैस्टिक के जोले में करीब चाले नौ किलो अवैद गांजा पराबंद किया गया है और इस समद में तिस्टा धन्वाटी ओपी खाना कान संक्षा पैसे टोडिक चोबिस जिनांग एक कीस साथ चोबिस के तहत सुसंगा धारावन मामला दल्ज किया गया है और अनसुनहां जारी है